Ahsoka के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे Ahsoka को थ्रोन को ढूंढने का मैप मिल गया था, लेकिन वो मैप शिन ने आके सबीन से ले लिया और इस चक्कर के अंदर सबीन काफी ज्यादा इंजर्ड हो गई थी। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेकंड की शुरुआत होती है, जहाँ पे हमें एपिसोड के स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि कैसे सबीन की जान बचा ली गई थी। Ahsoka उसे ठीक टाइम पे ले आई थी और उसके बाद में उसे ट्रीटमेंट दे दिया गया था। सबीन की आंख खुलती है और उसके बाद वो बात करना शुरू करती है कि वहाँ पे दो बॉट्स थे जिनसे उसने फाइट करी, इसमें से वो एक बॉट को मार चुकी थी। Ahsoka को इस बात पे गुस्सा आ ही रहा था कि सबीन ने आखिर उसकी बात नहीं मानी और ये बात सबीन को भी समझ में आ गई थी कि शायद उसे Ahsoka की बात मान लेनी चाहिए थी और मैप को उसके घर पे नहीं लेके जाना चाहिए था। लेकिन अब जब Ahsoka को ये बात पता चली कि एक बॉट को उसने मारा और उसकी बॉडी वहीं पे पड़ी है तो Ahsoka को थोड़ा डाउट होता है और वो चीजों को चेक करने के लिए सबीन के घर पे जाने लगती है। तो सबीन साथ जाने के लिए कहती है, लेकिन Ahsoka उसे मना कर देती है कि शायद अब उसे कोई हेल्प नहीं करनी चाहिए। जिसके बाद सीन यहाँ एक स्टारशिप के ऊपर शिफ्ट होता है, जहाँ से पता चलता है कि मॉर्गन को बुला लिया गया है। असल के अंदर बेलन ने काम शिन को दिया था और शिन उस मैप को सबीन से ले आई थी। बेलन को खुद भी नहीं पता था कि आखिर इस मैप को ओपन कैसे किया जाना है, लेकिन मॉर्गन ने जो काम बोला था वो काम उसने पूरा कर दिया था। इसी के साथ हम Ahsoka को देखते हैं जो कि सबीन के घर पे पहुंच चुकी थी। वहाँ पे उसे काफी सारी चीजें डिफरेंट दिख रही थी। बॉट की बॉडी के पार्ट तो पड़े थे, लेकिन पूरा बॉट डिस्ट्रॉय हुआ हुआ नहीं दिखा था। जब वो ऊपर पहुंचती है तो उसे सबीन का क्रीचर दिखाई देता है जो कि उसके ऊपर बिल्कुल भी अटैक नहीं करता। अंदर आने के बाद वो सबीन के कई सारे सामानों को देखती है। इसी के साथ एक गैजेट को ऑन करने से इजरा का होलोग्राम स्टार्ट हो जाता है। कुछ ही देर के अंदर उसे पता चलता है कि यहाँ पे वो बॉट मौजूद है और Ahsoka को ये बात पहले से ही पता थी कि वो बॉट अभी तक मरा नहीं है, बल्कि सबीन को मारने के लिए यहीं पे रुका होगा। लेकिन एक ही झटके में Ahsoka ने उसे मार दिया। असल के अंदर वो उस बॉट का सर लेने के लिए आई थी। अगर उस बॉट के सर को अच्छी तरीके से चेक किया जाए या फिर उसे इतना पावर दिया जाए जिससे कि वो वापस से अपनी मेमोरी को रिकलेक्ट कर सके, तो पता लगाया जा सकता है कि आखिर वो बॉट आया कहाँ से और किसके अंडर काम कर रहा है। इन सारी चीजों के अंदर सबीन बिल्कुल परफेक्ट थी और Ahsoka उसी बॉट का सर सबीन के पास ले आई थी। अब सबीन उस बॉट के सर के अंदर पावर सर्कुलेट करना शुरू करती है। उसे पता था कि अगर उसने बीच के अंदर पासवर्ड क्रैक कर लिया तो आराम से इसकी मैन्युफैक्चरिंग पता चल जाएगी। लेकिन वहां पे खड़ा हुआ हुयान इस चीज के लिए मना कर रहा था, लेकिन Ahsoka और हेरा को ये बात पे बिलीव था कि सबीन ऐसा कर पाएगी। काफी ज्यादा पावर जनरेट हो जाती है और अगर गलती से ज्यादा पावर मिल जाती है बॉट के सर के अंदर तो वो बॉट बहुत बुरी तरीके से ब्लास्ट भी कर सकता है, यानी कि ये पूरी जगह धमाके के अंदर उड़ जाएगी। हुयांग बुरी तरीके से डर जाता है और आखिरी मोमेंट जब सबीन उस कोड को क्रैक करने ही वाली थी कि तभी हुयांग पावर को ऑफ कर देता है, लेकिन उससे पहले ही सबीन ने थोड़ा बहुत आइडिया लगा लिया था कि आखिर ये बॉट का मैन्युफैक्चरिंग कहाँ से आया है। इस बॉट का भी मैन्युफैक्चरिंग मॉर्गन की पुरानी फैक्ट्रियों से ही दिखा रहा था, यानी कि ये बॉट भी मॉर्गन की पुरानी फैक्ट्रियों से आया था, जैसा कि पहले हमने एक गैजेट के बारे में भी देखा था। Ahsoka ये बात सुनते ही वहाँ से निकल जाती है क्योंकि उसे मॉर्गन के ऊपर पहले ही शक हो रहा था और अब तो फैक्ट्रीज के बारे में भी पता चल गया था। जैसे Ahsoka यहाँ से जाती है तो हेरा सबीन से बात करती है और उसे भी ये बात समझाने की कोशिश करती है कि कैसे उसे वापस से Ahsoka के साथ काम करना चाहिए, वापस से उसे उसकी ट्रेनिंग लेनी चाहिए। लेकिन सबीन का कहना था कि Ahsoka ने उसे छोड़ा था, बल्कि उसमें उसकी कोई गलती नहीं थी और अब शायद Ahsoka उसे वापस से अपनी टीम में लेना भी नहीं चाहेगी। जिसके बाद सीन यहाँ बेलन और शीन के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। मॉर्गन उनसे मिलने के लिए आती है और अब जब उसे मैप मिल गया था तो वो अपनी दिव्य शक्ति से इस मैप को स्टार्ट करने की कोशिश करती है। तभी वहाँ पे एक लॉ जलती है और उसके बाद में हर जगह गैलेक्सी दिखना स्टार्ट हो जाती है। गैलेक्सी के बाद में वहाँ पे एक रास्ता दिखना भी शुरू हो जाता है जो कि सीधा थ्रोन की गैलेक्सी के अंदर दिखाई देता है। वो गैलेक्सी जो कि इन सारी गैलेक्सियों से काफी दूर थी। ये एक ऐसी जगह थी जो कि अब तक सिर्फ और सिर्फ कहानियों के अंदर ही बताई गई थी। जेडाई के बच्चों को ऐसी कहानियां पढ़ाई गई थी, लेकिन किसी को भी इस बात पे विश्वास नहीं था कि आखिर ऐसी गैलेक्सी एग्जिस्ट भी करती है। बेलन का कहना मॉर्गन से था कि ये सारी चीजें सच नहीं है, ये जरूर एक छलावा हो सकता है, लेकिन मॉर्गन को इन सारी बातों पे विश्वास था और वो चाहती थी कि वो थ्रोन को जरूर ढूंढ निकाले। इसी के कारण वो एक नया गैजेट बनाने वाली थी जिसका नाम था सियोन की आंख। उस गैजेट को मॉर्गन की फैक्ट्री में बनाया जा रहा था जहाँ पे बोट्स भी काम कर रहे थे। इसी के साथ में वो गैजेट जो कि बोट्स के पास में थे वो भी बनाए जा रहे थे। सायोन की आंख एक ऐसा गैजेट था जो कि गैलेक्सी के अंदर पर्टिकुलर किसी प्लेनेट को ढूंढ सकता था। इसी काम के लिए वो शिन को भेज देती है। मॉर्गन के जाने के बाद में शिन यहाँ पे बेलन से पूछती है कि अगर थ्रोन वापस लौट आया तो फिर क्या होगा। बेलन बताता है कि कुछ लोगों के लिए वॉर आएगी, कुछ लोगों का नया जन्म होगा। तब शिन पूछती है कि हमारा क्या होगा। तब बेलन बताता है कि अगर थ्रोन वापस आता है तो हमें शक्तियाँ मिलेगी, इतना ज्यादा पावर जिससे कि हम कोई भी चीज जीत सकते हैं। यानी कि अगर थ्रोन लौटता है तो वॉर तो होके ही रहेगी। इसी के साथ हम Ahsoka को देखते हैं जो कि हेरा के साथ में सीधा मॉर्गन की फैक्ट्रीज की तरफ पहुंच जाते हैं जो कि कॉरेलिया के अंदर थी। कॉरेलिया में जाते ही वहाँ के ऑफिसर से पूछताछ करी जाती है कि आपकी फैक्ट्री का हमें मुआयना करना है, अंदर जाके देखना है कि फैक्ट्री का काम कैसा चल रहा है। तब यहाँ का ऑफिसर मना कर देता है और कहता है कि मैं आपको अंदर नहीं लेके जा सकता। तब हेरा कहती है कि अगर आप चाहें तो मैं रिटर्न के अंदर डॉक्यूमेंट भी ला सकती हूँ और उसके बाद आपको अंदर लेके जाना पड़ेगा। तभी ऑफिसर बताता है कि उसकी जरूरत नहीं है, आप अंदर आ सकती है। अंदर आने के बाद में ये ऑफिसर बताना शुरू करता है कि मॉर्गन को जब अरेस्ट किया गया था तो उसके सारे मशीन्स को बंद कर दिया गया था, लेकिन कुछ टाइम बाद में स्टारशिप्स को बनाने के लिए उसके पुराने पुर्जों को नए स्टारशिप्स में जोड़ा जाता है। फिर बात आती है कि यहाँ की लेबर क्या कर रही है। तभी ऑफिसर बताता है कि ये लेबर सिर्फ और सिर्फ पैसों की मोहताज है, पहले इन्हें मॉर्गन पैसा दिया करती थी, इसी के कारण ये उनके गुलाम थे, अब इन्हें हम पैसा देते हैं तो ये हमारे गुलाम हैं। हेरा और Ahsoka दोनों का ही कहना था कि क्या इनमें से कोई गद्दार नहीं हो सकता। तो ऑफिसर कहते हैं कि ये सारी राजनीति आप लोगों में चलती है, इन लेबर लोगों को बस पैसों से मतलब है। इसी समय पे हेरा वापस से Ahsoka से बात करने की कोशिश करती है कि उसे शायद सबीन को एक मौका और देना चाहिए था, और जबकि ये बात भी Ahsoka को पता थी कि उसी ने ही सबीन को छोड़ा था, तो आखिर वो किस मुंह से सबीन को कहेगी उसकी टीम वापस ज्वाइन करने के लिए। इसी के साथ हम सबीन को देखते हैं जिसका घाव धीरे धीरे करके भर रहा था। उसी के पास में हुयान भी था जो कि सबीन को मिशन पे जाने से पहले मना करता है कि तुम्हें शायद अभी थोड़ा रेस्ट करना चाहिए। इसी के साथ में ये दोनों ही मिलकर Ahsoka के बारे में बात करते हैं कि आखिर Ahsoka ने ऐसा किया ही क्यों। यानी Ahsoka की एक पास्ट हिस्ट्री बताई गई है कि कैसे हर एक मास्टर का एक शागिर्द हुआ करता था। सबीन Ahsoka की शागिर्द थी, यानी कि सबीन Ahsoka के साथ में ट्रेनिंग लिया करती थी, लेकिन एक वॉर के बाद में कई सारी चीजें बदल गई। Ahsoka ने सबीन को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दिया और सबीन भी एक तरीके से बागी बन गई। लेकिन अब वक्त ऐसा आ गया है कि अगर थ्रोन लौट गया तो शायद सबीन को Ahsoka के पास में जाना पड़ेगा। और अब सबीन भी ये बात समझ चुकी थी। हुयान ने ये सारी बातें सबीन को बहुत अच्छी तरीके से समझाई थी और आखिर सबीन मान जाती है वापस से फाइट में हिस्सा लेने के लिए। इसी के साथ हम Ahsoka और हेरा को देखते हैं जो कि हेड ऑफिस के अंदर पहुंच चुके थे और यहाँ पे ऑफिसर से काफी सारी इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश करते हैं कि क्या यहाँ पे कोई बॉट्स काम कर रहे हैं या फिर कुछ ऐसे पुराने रिसाइकिल बॉट जिन्हें की वापस से बनाया गया है और उनके बीच में कुछ हलचल हुई है। लेकिन ये ऑफिसर कुछ भी नहीं बोलता। तभी यहाँ पे एक मेन बॉट जिसने की हलचल देखी थी वो सब कुछ बता देती है कि कई सारे पुरानी बॉट्स वापस से रिसाइकिल होकर उन्हें स्टैंड किया गया है और उसके बाद में वो सारे बॉट्स किसी न किसी काम में लगे हुए हैं। तब Ahsoka ऑफिसर से पूछती है इस बारे में आपको क्यों नहीं पता। लेकिन इतनी ही देर में यहाँ पे फायरिंग स्टार्ट हो जाती है। पता चलता है कि यहाँ पे जितने भी आदमी बैठे थे वो सारे के सारे मॉर्गन के थे और Ahsoka के और हेरा के आते उनके ऊपर शूटिंग स्टार्ट हो जाती है। लेकिन Ahsoka और हेरा दोनों ही वहाँ पे फाइट करके सारे लोगों को मार डालते हैं और आखिर के अंदर इस ऑफिसर को भी अरेस्ट कर लिया जाता है। लेकिन उससे पहले ही एक शिप जिसके अंदर शिन बैठी थी उस शिप को रोकना था क्योंकि उसके अंदर सायोन की आंख का एक हिस्सा था। Ahsoka उसे रोकने के लिए भागती है लेकिन तब तक वो बहुत लेट हो चुकी थी क्योंकि नीचे दो बॉट्स खड़े थे उसे फाइट करने के लिए। इसी समय पे हेरा अपना स्टारशिप लेके उड़ती है और शिन के शिप के बिल्कुल पीछे थी। यहाँ एक तरफ नीचे Ahsoka उन बॉट से कंटिन्यूअसली फाइट करती ही जा रही थी, वहीं दूसरी तरफ हेरा फुल स्पीड से निकलती है। हेरा का भी एक रोबोट था जो कि उसके स्टारशिप के बिल्कुल बाहर था और बुरी तरीके से डर रहा था। एक वक्त ऐसा आता है जब Ahsoka उन बॉट्स को मार चुकी थी और सेम टाइम पे हेरा ने भी सोच लिया था कि आखिर उसे क्या करना है। उसे पता चल गया था कि अगर ये स्पेसशिप फुल स्पीड से इस ऑरा से बाहर निकल रही है इसका मतलब है कि वो स्पेस में जाके स्पेस जंप लगाएंगे और यहाँ से निकल जाएंगे। इससे पहले कि उन्हें इसकी लोकेशन ट्रेस करनी थी, इसी के कारण वो अपने रोबोट को कहती है कि इसमें से ट्रैकिंग डिवाइस निकालो। हेरा फुल स्पीड से अपने स्टारशिप को आगे निकालती है और उस दूसरे स्टारशिप के ऊपर एक ट्रैकिंग डिवाइस लगा देती है ताकि वो स्टारशिप कहीं पे भी जाए तो उनकी लोकेशंस के बारे में पता चल जाए। इधर दूसरी तरफ सबीन अपने घर पे लौटती है जहाँ पे वो सबसे पहले अपने सूट को बाहर निकालती है, उसे अच्छी तरीके से देखती है। इसी के साथ में अपने मास्क को बाहर निकालती है और ये सोच लेती है कि आखिर अब उसे वॉर के अंदर हिस्सा लेना ही है और सबकी जान बचानी है। वो अपने हेयर्स को लेती है और पूरा का पूरा काट देती है। यहाँ Ahsoka और हेरा खड़े थे जहाँ उनके सामने उसी ऑफिसर को अरेस्ट करके भेजा जा रहा था और अब यहाँ पे और अब यहाँ पे हेरा की पूरी टीम ने काम संभाल लिया था क्योंकि हर जगह मॉर्गन के कोई ना कोई लोग छुपे हुए बैठे थे। Ahsoka वापस से अपनी शिप के अंदर आती है जहाँ पे उसे पता चलता है कि सबीन उसे बात करने के लिए आई है। जिसके बाद हम सबीन को देखते हैं जो कि लोथाल प्लेनेट के उस जगह पे थी जहाँ पे सारे वॉरियर्स की पिक्चर्स बनी हुई थी। ये star wars के वो वॉरियर्स थे या फिर हम कह सकते हैं वो जेडाई थे जिन्होंने सबकी जान बचाई थी। इसके अंदर खुद सबीन भी थी और आखिर के अंदर वो Ahsoka के पास में पहुंच जाती है। हुयांग तो इस चीज को लेके बड़ा खुश था और अब तो Ahsoka को भी लगता है कि शायद इनकी टीम वापस आ चुकी है। ये दोनों अपने अपने स्टारशिप के अंदर बैठते हैं और उसके बाद में थ्रोन का पीछा करने के लिए निकल जाते हैं क्योंकि सबीन ने उस मैप को देख लिया था और उसे भी गैलेक्सी के बारे में पता था कि आखिर थ्रोन कौन सी गैलेक्सी में हो सकता है। जिसके बाद सीन यहाँ मॉर्गन के ऊपर शिफ्ट होता है। होलोग्राम के थ्रू उसके सामने बेलन शिप और उसका बॉट आता है। मॉर्गन को बताया जाता है कि कैसे सायोन की आंख का आखिरी गैजेट भी निकाल दिया गया है। मॉर्गन को ये बात पता थी कि कुछ ही देर के अंदर वो पूरा का पूरा गैजेट बना लिया जाएगा, जिससे कि गैलेक्सी के अंदर उस जगह को ढूंढ लिया जाएगा, जिससे कि ये लोग थ्रोन को गैलेक्सी से बाहर निकाल सके। कहीं ना कहीं बेलन काफी ज्यादा परेशान दिख रहा था। मॉर्गन को अच्छी तरीके से पता था कि ये सब कुछ Ahsoka के कारण हुआ है, क्योंकि Ahsoka ने कॉरेलिया पे अटैक कर दिया था और काफी सारी मुश्किलें भी पैदा करी थी। मॉर्गन का कहना था बेलन से कि जाके Ahsoka को मार दो, लेकिन बेलन ऐसा नहीं करना चाहता था। वो कहता है कि Ahsoka एक जेडाई है और आखिर जेडाई बचे ही कितने हैं, अगर वो उसे मार देगा तो उसे बहुत दुख होगा। तब मॉर्गन बेलन से कहती है कि क्या तुम ऐसा कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, लेकिन अब बेलन का आखिर काम था ही Ahsoka को मारने का, तो वो इस चीज के लिए हाँ कर देता है। और इसी के साथ गाइस ये सेकंड एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो गाइस थर्ड एपिसोड अब नेक्स्ट वेंसडे को आएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से इसके थर्ड एपिसोड यानी कि वेंसडे को। तब तक के लिए टाटा।